Hi friends, good morning. Online preparation with Aarti में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, बहुत टाइम से DLED की मान्यता को लेकर के खबरें आ रही थीं, आप लोग बहुत परेशान थे। हमने भी बहुत सारे वीडियोस आपके लिए डाले और बताए हैं, लेकिन आज का जो वीडियो है ज़रा हटके है, क्योंकि जो आपके NIOS के चेयरमैन हैं उन्होंने सी बी शर्मा जी, उन्होंने खुद ही NIOS की मान्यता को लेकर बहुत बड़ा एक बयान दिया है। क्या बयान दिया है, क्या है खबर, सब कुछ इस वीडियो में देखते हैं। लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। चलिए फिर देखते हैं कि क्या कहा है उन्होंने DLED की मान्यता को लेकर। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे पेपर में निकला हुआ है, नई दिल्ली की तरफ से ये खबर आ रही है कि NIOS DLED पूरे देश में मान्य है और जो एनसीटीई का फैसला है वो अवैध है, चेयरमैन.सी.बी.शर्मा ने कहा है। जी हाँ, इस समय बहुत कयास लगाए जा रहे हैं और ये चल रहा है, ये कहा जा रहा था कि जो एनसीटीई है उसने जिन लोगों ने NIOS DLED किया उसको अवैध घोषित कर दिया है। ख़ास तौर पे बिहार में जब ये शिक्षा नियोजन चल रहा था इसके तहत, तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा बयान आया है और जो NIOS के चेयरमैन हैं उन्होंने खुद ही कहा है कि जो DLED है, जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है वो पूरे देश में मान्य है और जो एनसीटीई ने इसके खिलाफ फैसला दिया है वो अवैध है। चलिए आइए यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं और जानकारी ले लेते हैं इसमें कि उन्होंने आगे इससे संबंधित क्या कहा है। ओके, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि NIOS के चेयरमैन जो सी बी शर्मा हैं उन्होंने दावा किया है कि NIOS DLED course पूरे देश में मान्य है और ये स्टार्टिंग में भी उन्होंने कह दिया था, जब ये DLED कोर्स शुरू होने वाला था उसके पहले भी उन्होंने यही चीज़ कही थी। और उन्होंने ये कहा है कि प्राइमरी शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए NIOS DLED पास शिक्षक हर परिस्थिति में योग्य है और उन्होंने दावा किया है कि एनसीटीई का फैसला अवैध है। अभी तक ये माना जा रहा था कि जो एनसीटीई ने कहा है कि जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है वो DLED अवैध है, तो लग रहा था कि वो एक वायरल मैसेज था, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, वो वायरल मैसेज नहीं था, फेक न्यूज़ नहीं थी, बल्कि वो बिल्कुल सही न्यूज़ थी, क्योंकि अब आपके फेवर में आपके NIOS के जो अध्यक्ष चेयरमैन हैं वो खुद भी आ चुके हैं। तो इससे समझ में आता है कि जो एनसीटीई ने निर्णय लिया था अवैध घोषित करने का वो बिल्कुल सही था और उसके अगेंस्ट जा रहे हैं अब आपके जो अध्यक्ष चेयरमैन हैं। उन्होंने दावा किया है कि एनसीटीई का फैसला अवैध है और उसे इस तरह का फैसला करने का अधिकार ही नहीं है और इस बारे में NIOS या फिर एनआरसी ही कोई मार्गदर्शन दे सकती है। तो यहाँ पे उन्होंने स्पष्ट कहा है कि एनसीटीई ने जो कहा है कि DLED अवैध है, तो ये फैसला जो है एनसीटीई को करने का अधिकार नहीं है, बल्कि इसमें या फिर एनआरसी जो है वही कह सकती है कि ये वैध या अवैध, वैलिड या इनवैलिड है। आइए और भी पूरी इंफॉर्मेशन इसमें ले लेते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा समझते हैं। तो ये एनसीटीई का फैसला पूरी तरह असंवैधानिक है। यदि एनसीटीई का फैसला पूरी तरह से असंवैधानिक है तो क्यों असंवैधानिक है, क्वेश्चन ये भी उठता है। तो यहाँ पे समझते हैं कि NIOS के जो चेयरमैन आपके सी बी शर्मा हैं, उन्होंने एनसीटीई के फैसले पर ज़बरदस्त नाराज़गी जताई है और उन्होंने कहा है कि मुझसे बिना पूछे कैसे एनसीटीई ने एक तरफा फैसला सुना दिया है। NIOS के जो अध्यक्ष और चेयरमैन हैं उनसे बिना पूछे कैसे एनसीटीई कह सकता है कि जो ये DLED है वो अमान्य है, अवैध है। ठीक है, जब नॉर्दर्न, उन्होंने ये भी कहा कि जब नॉर्दर्न रीजनल कमेटी ने NIOS DLED को पूरी तरह मान्यता दी है तो ऐसे में एनसीटीई को इस मामले में एक तरफा फैसला लेने का अधिकार नहीं है। और उन्होंने दावा किया है कि एनसीटीई का यह फैसला पूरी तरह से असंवैधानिक है। उनका कहना है कि नॉर्दर्न रीजनल कमेटी जो है उसने जब DLED को मान्यता दे दी है और इस तरह से उसके मान्यता देने के बाद एनसीटीई अकेले, एक तरफा का मतलब है कि सिर्फ एनसीटीई ने अकेले ये फैसला लेके कह दिया है कि ये अवैध है, अमान्य है, तो ये जो है असंवैधानिक है। इसमें नॉर्दर्न रीजनल का भी इसमें रोल होना चाहिए। नॉर्दर्न रीजनल कमेटी क्या कहती है अभी उसका वेट किया जाएगा। तो और आगे इंफॉर्मेशन लेते हैं, इन्होंने और भी बहुत कुछ कहा है। यहाँ पे उन्होंने कहा है कि इसको लेके वो ज़रूर पूरी तरह से जो है दावा जो है वो पूरी तरह से आप असंवैधानिक है और कोर्ट में इसे छात्र जो है ज़रूर चैलेंज करेंगे। तो यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है, जिन्होंने NIOS से DLED किया है उन टीचरों के लिए एक मैसेज वो दे रहे हैं कि यदि आप चाहें तो कोर्ट जा सकते हैं और दावा कर सकते हैं। यही चीज़ मैंने आपको लाइव क्लास में भी कही थी कि आपके पास एक रास्ता बचता है, वो रास्ता बचता है कोर्ट में। बिहार शिक्षक नियोजन के लिए नहीं, लेकिन हाँ ये जो आपका DLED है वो वैध है, मान्य है कि नहीं है, इसके लिए आप कोर्ट जा सकते हैं, आपके पास एक रास्ता है। और देखिए यहाँ पे जो आपके चेयरमैन है उन्होंने भी कह दिया है कि आप कोर्ट में जाके चैलेंज इसको कर सकते हैं। NIOS जो डीलर जिन लोगों ने NIOS से किया है, शिक्षक भारत में किसी भी भर्ती के लिए योग्य है, ये सबसे पहले स्टार्टिंग में आपके चेयरमैन ने कह दिया था। और यहाँ पे ये भी आपको बता दें कि national council for teacher education जो एनसीटी है उसने बिहार सरकार को दिए अपने जवाब में कहा है कि NIOS DLED course करने वाले छात्र बिहार शिक्षक नियोजन प्रक्रिया में भाग नहीं ले सकते। मैं बार बार आपसे ये कह रही हूँ कि ये सभी चीज़ें इसीलिए अभी उठ के सामने आ रही हैं क्योंकि बिहार में शिक्षक भर्ती चल रही है, शिक्षक नियोजन चल रहा है। एक लाख के लगभग पद वहाँ पे हैं जो प्राइमरी लेवल के लिए हैं और तीन लाख क्या साढ़े तीन लाख के समथिंग वहाँ पे ऐसे शिक्षक हैं जिन्होंने ये NIOS से DLED किया है। और इसलिए बिहार सरकार जो है उसने पहले अमान्य घोषित कर दिया था किसको, DLED को, कि उसमें जो यहाँ के जो जिन लोगों ने NIOS से DLED किया है वो वैलिड नहीं होंगे इसके लिए। और जब ये बात एनसीटीई के पास पहुँची तो एनसीटीई ने भी कह दिया कि जो ये DLED है वो अवैध है, वो मान्य नहीं है, अमान्य है। और जब ये खबरें आने लगी बहुत ज़्यादा, और मैंने कहा भी था कि इसमें जो है NIOS को जवाब देना चाहिए जिसने ये कोर्स कराया है। आखिरकार देखिए जो कल है NIOS जो वहाँ के अध्यक्ष चेयरमैन है उनका आखिर जवाब आ ही गया है। उन्होंने कह दिया है कि ये DLED जो है पूरी तरह से मान्य है और इसके जो गाइड होती है गाइडलाइन उसमें भी लिखा है कि एनसीटीई और एमएचआरडी दोनों ने इसको अप्रूव किया है तभी जाके ये कोर्स चला है। तो इस तरह से अकेले सिर्फ एक फैसला, एक तरफा फैसला लेके एनसीटीई कैसे कह सकती है कि ये कोर्स जो है वो अमान्य है, अवैध है। देखिए यहाँ पे 18 महीने के कोर्स की बात चल रही है तो यहाँ पे बता दें सिक्स मंथ का आप लोग का इंटर्नशिप का प्रोग्राम होता है, 18 मंथ जो आपके होते हैं वो आपका कोर्स है, लेकिन इसमें सिक्स मंथ जो है वो इंटर्नशिप का प्रोग्राम होता है। तो ये दोनों चीज़ें जो इंटर्नशिप प्रोग्राम होता है वो इंक्लूड होता है, वो आपके थ्योरी के साथ साथ में जो आपके प्रैक्टिकल वगैरह होते हैं, W B S B A होते हैं, ये सब जुड़े हुए होते हैं और इन सबको मिला के वो ईयर जोड़ा जाता है। इसलिए ये जो आपका DLED का कोर्स है वो वैध है। यहाँ पे प्रोफेसर सी बी शर्मा ने कहा है कि NIOS DLED करने वाले शिक्षक पूरी तरह योग्य हैं और वे भारत में कहीं भी प्राइमरी टीचर बनने के लिए पूरी तरह से एलिजिबल हैं। और ये बात उन्होंने शुरू में ही क्लियर कर दी थी जब इस कोर्स को किया जाना था। वो वीडियो भी वो आ, आ, इसकी वेबसाइट पे भी मिल जाएगा, NIOS की वेबसाइट पे। NIOS DLED शिक्षकों की जांच करा लें। यहाँ पे एक चीज़ और बात सामने आ रही है कि जो NIOS के अध्यक्ष सी बी शर्मा हैं उन्होंने फ़ोन पर सरकार के फैसले पर नाराज़गी जाहिर की है और उन्होंने ये भी कहा है कि DLED के छात्रों पर अगर किसी को कोई शक है तो उनको किसी अन्य संस्थान से DLED करने वाले छात्र के साथ परीक्षा में बिठाकर जांच करा लें। यदि ऐसा है कि उन्होंने NIOS से DLED किया है और आप उसको अमान्य घोषित कर रहे हैं, यानी आप उस शिक्षक को अमान्य घोषित कर रहे हैं जिनको NIOS ने ट्रेंड किया, तो उनकी ट्रेनिंग पे यदि आपको कोई शक हो रहा है तो जो अदर इंस्टीट्यूट हैं, अदर संस्थान है, तो उनके शिक्षक के साथ आप एक बार उनकी परीक्षा ले सकते हैं, बिठाकर जो है आप एक जांच करा सकते हैं कि क्या ये शिक्षक बनने के योग्य है या नहीं है। तो फ्रेंड्स बहुत बड़ा ब्रेकिंग न्यूज़ है और गुड न्यूज़ भी है कि अब आपके फेवर में जो है वो एन के जो चेयरमैन है वो आ चुके हैं और उन्होंने स्पष्ट तौर पे कह दिया है कि जो ये DLED है वो मान्य है, वैध है, वैलिड है। एनसीटीई को कोई भी अधिकार नहीं है ये कहने का कि जो ये DLED है वो अवैध है, क्योंकि एनसीटीई के साथ साथ में नॉर्दर्न रीजनल कमेटी ने भी इसको मान्यता दी थी। तो सिर्फ यहाँ पे एनसीटीई अकेले कैसे कह सकती है कि ये असंवैधानिक है। तो आप लोग हौसला रखें और बिल्कुल आप कोर्ट जा सकते हैं। ये बात मैंने उस दिन भी कही थी लाइव क्लास में, आज भी मैं कह रही हूँ, आपके पास मौका है और आपके साथ अब आपके चेयरमैन.सी.बी.शर्मा भी हैं। तो जहाँ तक है, यदि एनसीटीई कोई फैसला नहीं लेती है और नहीं बदलती है अपने बयान को, तो 100% आप लोग को कोर्ट जाना चाहिए। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए और साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।